पाकिस्तान में हाल ही में आर्थिक स्तिती को ध्यान में रखते हुए कुछ कठोर फैसले लिए गए। परिस्ति खराबी है अब जो दौर श्री लंका में देखने को मिला बहुत जल्द ऐसा ही दौर भारत के एक और पडूसी देश में देखने को मिलेगा और वो देश होगा पाकिस्तान पाकिस्तान जो इस समय खस्ताहाल अर्थिव्यवस्ता से जूज रहा है जहां पर हालात ल परिणाब में पाकिस्तान ना तो इस कर्ज को चुका पारा है और ना ही कोई और देश पाकिस्तान को कर्ज देना चाहता है हालात इतने खराब हो गए हैं कि IMF bail out के लिए apply करना भी उसकी वर्तमान अर्थ विवस्था के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। जानकार मानते कि पाकिस्तान की गलत व्यपारिक नीती और गलत परियोजनाओं का गलत समय पर शुरू होना उसकी इस हालत के लिए जिम्मेदार है। इसमें एक सबसे बड़ी परियोजना है CPAC जिसने पूरी तरह से पाकिस्तान को निगल लिया। पाकिस्तान ने लगातार कर्ज लेकर पूरी दुनिया में अपनी छवी को धुमिल किया। सिर्फ मांगने वाली फितरत ने उसकी विश्वसनियता को भी ठेस पहुँचाए। साट बिलियन डॉलर की चीन पाकिस्तान एकॉनोमिक कोरिडोर यानि सीपेक परियोजना ने पाकिस्तान का भला करने के बजाए उसे हाशे पर लाने का काम कर दिया। पादन में खुद को आत्म निर्वर बनाने की उमीद लगाए बैटा था, लाखों नौकरियां जिनरेट कर फिरोजगारी खत्म करने के सपने देख रहा था, वो सब कुछ अब धरा का धरा रह गया है। बूरी तरह से दबाता है, फिर जब कर्ज चुका नहीं पाता, तो फिर उनकी संपत्ति को अपने कबजे में लेना शुरू कर देते हैं। चीन के कर्ज जाल का शिकार अकेला पाकिस्तान नहीं हुआ। चीन ने आफरीका देशों में भी यही किया, श्री लंका में भी ऐसा ही हुआ। Bureau Report भारत तक